राज्य के पूर्व मंत्री दुलाल भुइयां पर एक महिला ने जबरन दुकान पर कब्जा करने का आरोप लगाया है। सीताराम डेरा थाना अंतर्गत चंडीनगर की रहने वाली पूजा कुमारी ने पूर्व मंत्री पर गंभीर आरोप लगाए हैं। बुधवार को जिला मुख्यालय पहुंची पूजा ने बताया कि साल दो हज़ार चौदह से चंडीनगर में उनकी मां ने एक दुकान खरीदा था, जहां वह चाय नाश्ता का दुकान लगाकर अपना गुजारा करती थी। मगर पूर्व मंत्री ने अपने प्रभाव का प्रयोग करते हुए मोहम्मद वसीम नाम के एक व्यक्ति को दुकान बेच दिया और उसे बेदखल कर दिया। महिला ने बताया कि इसको लेकर जिले के तमाम प्रशासनिक पदाधिकारियों एवं जनप्रतिनिधियों तक फरियाद लगा चुकी है, मगर उसे इंसाफ नहीं मिला है।
दो हज़ार चौदह से लिया हुआ दुकान है। दो हज़ार पंद्रह से हम दुकान कर रहे हैं चाय नाश्ता का। तो चल रहा था दुकान, हम ही चलाते थे।
कैसे लिए थे, खरीदे थे उसको?
हाँ,
कितना में खरीदे थे?
उतना समय एक लाख तीस हज़ार में दुकान से घर लिए थे, लेकिन बीच बीच में ये लोग बेच दिए। इसका कारण हमको वहाँ बसना पड़ा और बसने का कारण फिर रोजी रोटी चलाने के लिए हमको चाय नाश्ता का दुकान करना पड़ा। और कुछ केस है जो हमको फीस उस देना पड़ता था वकील को अपना केस है। और उसके बाद अभी लॉकडाउन का दौरान दुकान पूरा टूट गया था, तो उसको हम पक्का से रिपेयरिंग किए और पुराना शटर उटर लगा के जैसे कैसे करके अपना दुकान को चलाना चाहा। फिर हम मोहम्मद वसीम को भाड़ा में दे दिए, दो हज़ार एडवांस लिए और दो हज़ार पर महीना भाड़ा। पर अभी जब हम दुकान बना रहे थे तो जो बना रहा था मिस्त्री या कोई लड़का, उससे चाबी दुलाल भुइयां ने आके खुद से लगा के मेरा ही ताला चाबी से अपना चाबी ले गए, जिसमें मेरा घर का भी चाबी है। आज तक हम घर भी नहीं जा पा रहे हैं। और अभी मोहम्मद वसीम बोलता है कि हम दुलाल भुइयां से दुकान खरीद लिए हैं।
दुलाल भैया के पास गए थे आप लोग?
हम लोग बहुत बार गए, हम गए, मम्मी गए, पापा गए।
क्या बोलते हैं दुलाल भैया?
बोलता है कि तुम दुकान बेच दी है, तुम दुकान बेच दी है, जबकि हम हर प्रमाण देने के लिए उनको तैयार है। हर प्रमाण बोले स्टाम्प पेपर में लिख के दो कि तुम दुकान नहीं बेची है।
कितना मेहनत से आप दुकान खरीदी थी, पैसा कहाँ से नहीं था?
पैसा हमें मम्मी पापा दिए थे।
हाँ, क्या सोची थी दुकान खरीदने के पीछे?
हम सोचे ये नहीं थे कि ससुराल में थोड़ा सा झंझट चल रहा था, तो हम सोचे यहीं पर दुकान और घर बना के अपना रोजी रोटी चलाएंगे और जो केस भी चल रहा है हम अपना यहीं से फीस उस देंगे वकील को।
दुलाल भैया पूर्व मंत्री है, पता है आपको?
हाँ पता है,
ऐसा वो करेंगे अनुमान है?
किए हैं मेरे साथ, न जाने और कितने का साथ किए होंगे।
मैं तो सामने आ गई क्योंकि मेरा जगह है। अब मैं बेरोजगार हो जाऊंगी तो मैं कहाँ जाऊंगी? बेरोजगार आज मैं चार महीने से घूम रही, मेरा कोई सुनवाई नहीं है। देखिए मैंने दिया है, मेरे घर में मम्मी पापा सब है, लेकिन मम्मी घर में हम कितना दिन रहेंगे?
घर में कौन कौन है आपका?
मेरा घर है खुद का छाया नगर में, वहाँ रहते थे, आगे में दुकान चलाते थे। आज उसको कब्जा कर लिया दुलाल भुइया ने और अभी बोलता मोहम्मद वसीम कि मेरा दुकान है।
किन मुश्किलों के साथ आपका परिवार चल रहा है अभी?
मुश्किलों से तो चल रहा है मेरा परिवार।
क्या करेंगे आप?
दुकान नहीं मिलेगा तो बेरोजगारी घूम रहे हैं।
कहाँ कहाँ कंप्लेंट किया बताइए ना मौके।
हम एस पी जी को दिए हैं, डी सी जी को दिए हैं, सरजू राय विधायक जी को दिए हैं और हमारे सांसद विद्युत महतो को दिए हैं, रामदास सोरेन जी को दिए हैं। मेरा दुकान है तो शायद दे देना चाहिए उनको, गरीब पे दया करना चाहिए, क्योंकि बोलते हैं गरीब का मसीहा है तो फिर गरीब को क्यों सता रहे हैं। निमाई मंडल जी को भी दिए हम, एल आर डी सी को भी दिए।
क्या नाम है पूरा? पूरा परिचय क्या आपका?
मेरा नाम पूजा कुमारी।
महिला ने बताया कि पूर्व मंत्री खुद को गरीबों का मसीहा बताते हैं, लेकिन उसके साथ अत्याचार कर रहे हैं। उनसे इंसाफ की गुहार लगाई है।